है तो है तो इस पूर्टिकलर session में हम समझने की कुशिश करेंगे के गुड़गाओं के लोग गुड़गाओं का ब्रट का काम करते हैं क्या तो गुड़गाओं में कितनी zone है और हम the question किस zone का का करते हैं और उस जोन का जो हम काम करते हैं उसके पीछे रीजन्स के आने ठीक है तो जैसे इसको आप ऐसे समझें गुर्गाओं बहुत बढ़ा है उसका एक मास्टर प्लान है मास्टर प्लान कौन सा है 2130 तो इसमें लिए लिख देता हूँ गुर्गाओं मास्टर प्लान 2031 तो पुर्गाओं मास्टर प्लान 2031 अच्छा यह वाला पार्ट जो है डेगी है यह पूरा गुर्गाओं मैं अपको इसकेन करता हूँ कैसे तो बेसिकली डिली से जाइपूर एक हाइवे जाता है इस हाइवे का नाम है के अंदर वो आप जानेंगे तरी तरी कैसे के जहां पे इंवेस्मेंट्स केवल गुर्गाउं या डेली से नहीं आती यहां पे इंवेस्मेंट्स कम्प्लीट वर्ल्ड से आती है ठीक है वह हम समझेंगे क्यों उसके रीज़न्स क्या है पहले अभी इस सेशन का अठीक यहां पर है क्योंकि एक चीद मान के चलो जब आप प्रॉपर्टी का काम करते हो इसको आप कुल भी में समझ के चलो आप जो की करते थो परपस क्या है हमारा जब हम कोई हम काम करें फ book drive is से की निकल रहा है हमका मटे में निकल रहे हैं हम काम कर रहे हैं इससे के कोई धन दे रहा है तो वो जब person हमारे को धन दे रहा है उस person का फायदा होना सबसे पहला primarily important है मतलब जिस person से हमें benefit आ रहा है benefit हमें बात में पहले client का फायदा हो तो इसलिए हम कौन सी zone का काम करते हैं चलो मैं बताई देता हूं क्योंकि जब client को benefit होगा जब client को benefit होगा दिल से उसके दुआ निकलेगी तो दूसरा important point कौन सी zone का काम करते हैं और एक disclaimer है क्लाइंट को हरवग बताएं किसरा हम top seven developers में ही काम करते हैं साथ या आठ उससी नीचे हम नहीं जाते हैं उसका reason भी मैं आपको आगे समझाओंगा क्यों क्यों क्योंकि देखिए ऐसा है यह काम ऐसा है कि property कोई यह सबजी तरकारी नहीं है कोई toothpaste या biscuit नहीं है यह लंबे समय का investment है मतलब आज को प्रॉपर्टी में इंवेस्ट करता है हो सकता है वे ट्रेडर हो कि वो छे मेने एक साल में को बेच के पैसा कमानों राइट नॉर्मली लोग तीन साल पांस साल दस साल और लाइफटाइम का horizon प्रॉपर्टी के लिए रखते हैं तो हमारी एक यह जिम्मेदारी है चाहे हमें कितना भी experience हम वो सकता है नहीं हो अच्छा और हम सोचेंगे नहीं हम कुछ भी बेच देंगे क्लाइंट ने बोला कि क्लाइंट को information नहीं है इतना बड़ा वास्ट market है करीबन सो डेड़ सो डेवलपर हैं ठीक है उसकी उच नीच उसके comparison इवन टॉपके डेवलपर में भी प्रोजेट का काफी लोग कर लेते हैं बड़ हमें अपना देखो वर्क करना है सबसे बेस्ट मतब हमें लगे के हाँ अगर हमने किसी को किसी को हम प्रॉपर्टी बेच रहे हैं हम किसी को हेल्प कर रहे हैं चुली क्या है यह बेच रहे हैं इसका दूसरा मतलब क्या है उस इंसान को अगर दो अगर इनसान को नौलिज होती हुद ही ले ले लेते हमारी जरूरत का है तो अगर हमारे जरूरत आया है हम किसी को असल में क्या करना चाहरे है इसको बहुत गहराई से न अंदर उतानने की जरूरत है क्या ग्योंकि 99% लोग सिरफ sell कर रहे हूं नहीं करना हमारे USP क्या है ह हमारा USP यह है कि हम जो भी काम करते हैं वो मजबूत है मनलब डेवलपर टॉप का है लोकेशन टॉप की है हमारे क्लाइन को राइट प्राइज मिल रहा है क्योंकि जब क्लाइन को बेनेफिट होगा यह मेरा पोस्नल अनुबग है 12 साल का जब क्लाइन को कुछ भी आपसे बेनेफिट होगा विश्वास कीजिए मेरे वर्ट का और इसको आप मांक कीजिए आप आई होप सब आप नोट्स बना रहे हैं मांक कीजिए किसी भी क्लाइन को चाया आपका पहला दिन ही है रिल एस्टेट का आपने कुछ उसको गरेने के लिए बनाइक जी आप बताएं वो बोल सकते हैं मेरा बेटा भी जो है यूएस से लौट रहा है उसको कुछ इंवेस्मेंट करने हैं वो बोल सकते हैं हमारे जो कुलीव हैं हमारे साथ काम करते हैं वो इंवेस्मेंट करना चाहिए बनाइक जी जैसे आपने हमें ह होता है प्रॉपर्टी बनने रहे है ताइम पर उसकी क्वालंटी बिकार है चलो प्रॉपर्टी बन गई मिल गई उसके बाद उसके मेंटेनेंस नहीं हो रही है तो क्या मतलब क्लाइंट आपको किस वे में सोचाएगा कि उस दिन मेरे को वो परसन आये ते उनने मुझे प्रॉपर्टी बताई थी मेरे को तो फसा दिया कि मलग आप सोचो इसको कैसा लगेगा ठीक है आपने उस समय कमा लिया होगा जो भी आपने एक समांट कमा लिया अपनी ब्रोकरेज आपने कमा लिया बट आप ने उसकी जिंदगी बर उसके साथ क्या किया तो क्यूंकि आप लोग अभी स्टार्ट कर रहे हो और शाइद कि मतलब हाथ जोर के कुजारे से हमें नहीं पता हमारी जिंदगी कितनी है हम एक साल जीएंगे और पांच साल जीएंगे अच्छा करते हैं ना है मतलब क्या फरेक पड़ता है क्यों नहीं कर सकते मतलब और मैं बता हूँ यह लाइन क्योंकि बहुत बड़ी लाइन है इसके स्टेक्स पहुत बड़े हैं एक प्रॉपर्टी आप मानके चलो एक क्रोड दो क्रोड पांच क्रोड नॉमल रेंजल है एक परसंट भी आता तो इट लाग दो लाग तो एक लालच आता है तो आपको अपने लालच को मारना है क्योंकि आप लॉंग टर्म काम करेंगे मेरा यह प्लीज यह मानके चलना और जब तक मलब हमारी टीम का अमारी जो भी टीम है बनायक परमा टीम है इसका एक यूएस पी हम गलत प्रॉपर्ट सबसे पहले इंपॉर्टेंट है आज हम गुर्गाओं कर रहे हैं करको हम बैंगलोग करेंगे परसों हम नॉइडा करेंगे फिर हम दुबई जा सकते हैं हम अलगा कंट्री में करें लेकिन टॉप डेवलोपर के साथ करेंगे वह मैं सम्झाओंगा डेवलोपर कैसे चूज क सब्सक्राइब करेंगे नहीं करना कुछ भी बोलें हम यह हैं नहीं कि दूसरा पॉइंट जो प्रोजेक्ट उनके डिलिवर हो चुके हैं क्या वो टाइम पे डिलिवर हुए हैं वेरी इंपॉर्टेंट भारत के अंदर अनफॉर्चुनेटली डिलिवरी बहुत बहुत बा बाद हो जाती है आप इसको ऐसे समझना है कि आप एक परसन जो आपके पास आया है प्रोपर्टी करीडने के लिए आप उसको चाहे अपने फादर मान लो अगर एज जादा है नहीं तो अपना बड़ा भाई मान लो अपनी बेहन मान लो आप यह सोचो कि एक परसन आपके पास आया है पर्मात्मा ने आपको यहां पर निम्द बनाया है उसको है करने के लिए इसको प्लीज ट्राय किजे ट्राय करके देखिए आपकी जो निकलेगी ना वो एक मतलब ना वो सामने वाला भी डिट करेंगे कि उनका परपस क्या है और बहुत बार ऐसे हो सकता है कि आपने क्लाइन को पूरी हेल्प करें क्लाइन आपसे नहीं खरीत है कोई बात नहीं वहां रिकॉर्डड़ है कि मैं आपको कुछ अलग चीजे बता रहा हूं नॉमली इस तरह से रिल एस्टेट की ट्रेनिंग नहीं दी जाती है हार्ट को सेल्स पर बात की जाती है बड़ म मैं आपको अपना एक अनुभव बता रहा हूं तो अपने आपको ठोस मजबूत एक अच्छा इंसान बनाए सबसे पहले तब आप रॉपर्टी में काम करें मेरा विश्वास है और मैं आपको मतलब क्या बता हूं इस चीज की आपको अथोरिटी और गारंटी देता हूं ब पर बहुत अनलिमिटेड है बट अच्छा काम करेंगे ठीक है तो वापिस आते हैं तो क्योंकि हम गुर्गाओं का काम करते हैं तो अब इसको ऐसे समझाना है कि आपको क्लाइन से बाता हूं अब लिखने प्लीज नोट्स बनाएं रिक्वेस्ट है प्लीज नोट्स बनाए है मैं जब बोलूगा लिखं़े हैं तो आप लिखेंए तो सबसे पहले बापको यह नहीं है को इसको एछिन की है तो जाता है और गुडगाओं के टोटल छे हैसा निरे आग यह वारा शारा पार्ट जो है यह वारा सारा पार्ट जो है यह शो लाइन बनी हुए जो रोट जा रही है, इस इस सैड आपका गुडगाओं और आगे जाते हैं तो आपका अफिवारी नीमराना ठीक है यह सब मानेसर आगे जैपुर तक अलबर मलग यह सब निकल जाता है ठीक है तो बीच में हाइवे जाता है हाइवे के लेफ साइट पर दिली से जाएंगे यहां क्या लिखा है एनेच पॉर्टेट के लेफ साइट किने चिल्मराना तो और दिल्वेफ साइबर का से पहली रोड गॉलफ कोस रोड लिखे लिख लेए पहली रोड है गॉल्फ कोस रोड दिक आप है क्यों बता रहा है фильм अगर आपको एक वो कॉसे पता कैसे हैं वक्शिन चल्बर के बढूबर को प्रॉपरली पूरा और हम कौन सी जोन क्लाइंट को सज़ेस्ट कर रहे हैं उसका रीजन क्या है अगर आपने ये बता दिया तो क्लाइंट समझेंगे हाँ मेरा टाइम वेस्ट नहीं हुआ है मैं ऐसे इंसान से मिला हूं जिसके पास extensive information है extensive मतलब बहुत information है जो के मेरे को मेरा जो पैसा है मेरा जो hard earned money है उसको राइट जगे पर लगवाएगा समझ रहे हैं समझ में आए चलिए चलते हैं तो highway से left में रोट जाती है गॉल्फ पोस रोड यह सबसे premium रोड है आज की रेट में गुरगाओं की ठीक है जो second road जाती है जहां वो खतम होती है टी-point पे महां से गॉल्फ पोस extension road स्टार्ट होजाती है इसका दूसरा नाम है SPR लिखने SPR SPR मतलब southern periphery road इसका full form में लिख देता हूँ इसका दूसरा नाम है ठीक है तो पहली रोड होगई गॉल्फ पोस रोड दूसरी रोड होगई गॉल्फ पोस extension road ऐसे लिखने है आप यह आपको explain मतलब ही आपको learn करना है और आपको explain करना है ऐसी डाइग्रम बना के आपको explain करना है वैसे तो गुर्दाओं का map भी आपके ह आपने होगा बटा बनाएं ना क्या दिक्कत है आप जितना अच्छी तरह से बनाएंगे आपको practice होगी secondly जो client है देखो जब हम कुछ हाथ से लिखते हैं यह तो मैंने से जल पहरे लिख दिया आप लोगों के लिए कि आपको easy हो video लंबाना हो जाए है ना तो जब आप कीजिए client को सब कुछ पता है और हो सकता है बहुत लोग client ये भी अगर सोचें करें मुझ तो सब पता है क्यों बता रहे हैं वो सुनेंगे फिर भी और नहीं सुनेंगे वो खुद बोलेंगे नहीं आप यही रहना दो कोई बात नहीं आप अपना best effort करें कोई shortcut नहीं है कि यह मैं तब की बात करना जो वह मीटिंग में आमने सामने बैठते हैं इवन फोन पर बेसिक तो बताई सकते हो तो गॉल्फ कोस रोड गॉल्फ कोस एक्सेंशन रोड तीसी रोड जो हाईवे से लेश्टाइड है इसको बोलते है सुना रोड यह वाली ठीक है तो मैं यहा कर देता हूँ इसे आपको लिंक हो जाए है यह यह गॉल्फ कोस रोड पहली रोड दूसरी गॉल्फ कोस एक्सेंशन रोड तीसरी सोना रोड ठीक है सोना रोड जो है गॉल्फ कोस एक्सेंशन रोड को जहां काटती है उसके बास सुना एक्सेंशन यह सुना एक्सेंशन च है इसको यह भी बोला जाता है साउथ ऑफ गुडगाउं ठीक है यह तो हाइवे से मतलब दिली से जा रहे हैं हाइवे से लेफ साइट पे यह चार जोंस हो गई वन डू त्री फॉर गॉल्पोस रोड गॉल्पोस एक्सेंशन रोड सोना रोड सोना एक्सेंशन ठीक है फिर हा यह प्राइट सेट पे दो जोन्स है पहली जो है वह है आपकी नियू गुर्गाउं ठीक है नियू गुर्गाउं तो हाँ नियू गुर्गाउं और लास्ट जो है वह द्वार का एक्सपरस अब आप सोचोगे अच्छा यह रोड के नाम है और यह पूरी सुना ऐसे किनियू गुर्गाउं में को रोड क्यों यह बना है। MPD समझाइन के लिए का यह जो गॉल्फ कोस जारी रोड है इस के प्रौपिच जितनी इनको प्लब जाताक है गॉल्फ कोस रोड ठीक है जो आपर प्रौपरी हैं यह सारी इस तो सब्सक्रिष इस सुना एक्सेंजिन प्रापेटी नहीं होती जाना की नाम यहां प्रापटी दे-वैसिन प्रापर यह वह युभाइड में इस पहला पॉइंट अब आता है सेकिंड पॉइंट second point में हम काम करते हैं द्वारका expressway का अब ये द्वारका expressway क्या है कहां से शुरू होती है कितने packages हैं वो सारा हम समझेंगे ठीक है और द्वारका expressway का हम काम क्यों करते हैं वो भी समझेंगे इसनाथ क्यां तो द्वारका Express पे जो है यह दिल्ली से शुरू होती है और इहां पे highway को जाके connect हो जाती है द्वारका Express पे जो है करीबन 2009 में conceptualized हुई थी मलब इसका सोचा था 2009 में सोचा था इसका proper documentation हुई 2013 में इसको complete होना था बहुत सारे hurdles थे legal hurdles थे land acquisition की problem से और भी बहुत सारे points है उसके वज़े से इसको delay हो गया 2013 में deliver होनी थी और इसका actual में ही जो काम start हो आज हम 2022 का video record कर रहे हैं 2022 हम almost November में है आज नवेंबर हमारा 14 है 14 नवेंबर 2022 तो द्वार का express से करीबन डेड़ दो साल से काम actual में start हो है इसको यह मान के चले और delivery इसकी जो होगी 2023 में end में हो जानी चाहिए maximum 2023 और 2024 first quarter first quarter मतला पहले है तीन चार मेने में deliver हो जाना चाहिए तो जो द्वार का expressway है यह दिल्ली से शुरू होती है highway को connect करती है ठीक है तो द्वार का expressway जो है exactly parallel road है इस highway के क्यों बनाएगे थी द्वार का express उसको समझते हैं highway पे बहुत congestion था तो द्वार का expressway आने के बाद यह congestion जो है यह इसका जो लोड इतना इस रूपे पड़ा था वह यहां पे shift हो जाता यह purpose था द्वार का expressway का और जो द्वार का expressway का purpose था द्वार का expressway जो है क्यों करते हैं अब यह बहुत important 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 point है कोई आपके पास investor आता है वो बोलता है मुझे अपना पैसा को invest करना है जोब कर रहा है वो business कर रहा है इससे हमें कोई मतलब नहीं है बट उसने अपनी मेहनत से वो पैसा कमाया है हमारी जिम्मेदारी बनती वो पैसा लगे और वो पैसा बढ़े और वो पैसा ऐसी जगे पर लगे जहां पे property latest technique से काम वो रा है वो भी हम दिद्कस करेंगे आगे ठीक है इस वीडियो में तो आभी चलते हैं द्वार का expressway हमने इसने चूज किया है गॉल्फ कोस रोड बहुत extensively महगी हो चुकी है यह पूरी developed zone है गॉल्फ कोस extension भी काफी हद तक develop हो चुकी है सोना डेवलफ हो चुकी है सोना extension डेवलफ को रही बहुत दूर है बहुत जड़ा दूर है मतलब यह इसको यह मानो दिल्ली एक हब है दिल्ली में जो प्राइजेज है वह आसमान को चूरी है सब जानते हैं दिल्ली के जब प्राइजेज भढ़ गए उसके बार लोग shift करें अलग अलग cities के अंदर कौन सी cities के अंदर चलो वो भी आगे explain कर देते हैं बड़ मैं आपको बतायता हूं कि लिख नहीं है कहां आगे लिख देंगे ठीक है तो गाजियाबार पहला दूसी तरफ गुर्गाओं तीसी तरफ नॉयटा चौती तरफ फरिदवार जब दिल्ली महंगा हो गया लोग यहां पर चले गए प तो इसके प्राइस भड़ नहीं है क्यों वुवह इंद्रा गांदी इंटरनाशनल और पोट इंद्रा गांधी इंटरनाशनल इयरपोर्ट जो है यह यह एक्जिस्टिंग आईजियल आइपोर्ट है यहां से वहसे थे प्लेइंज अते फिलेंजाते ही ठीक है यह एक पूर इतना बड़ा हुए उसके प्राइमेरली दो रीजन थे एक तो एरपोर्ट था और नाम इसका है गॉल्फ कोर्स रोड यानि इसके पास एक गॉल्फ कोर्स है यह दो रीजन की बढ़ गया क्योंकि यह एरपोर्ट के पास था तब द्वार का एक्सपे तो था ही नहीं यह तो अट्रा उननित बीस साल पर ले आया है तो द्वार का एक्सप्रेस पे जो आया यह इंटरनाशनल एरपोर्ट की जो है उसके करीब है अभी हम यह भी आइडेंटिफाइ करेंगी जो मारा प्रोजेक्ट है जो हम बताएंगे एंट्रेम क्याप्टिल वोग वो आगे बताएं हम कौन से प्रोजेक्स में में करते हैं तो जो द्वार का एक्सप्रेस पे एक तो इंट्रा गांदी इंटरनाशनल एरपोर्ट पास में है दूसरा इंडिया इंटरनाशनल कंवेंशन सेंटर यह बन रहा है यहां पर द्वार का में इंडिया इंटरनाशनल कंवेंशन सेंट टंबन रहा है यह दवार्का है अचाहिए जो दिल्ली है यह यह पूरी जो दिल्ली का पार्ट है रखकर नहीं ज़ा meant तो द्वार का एक्स तरशे के पास इंद्रा गांदी इंटरनाशनल रेपोर्ट है, मेन हब जिसकी बज़से गॉल्फ पोस्ट ग्रोग किया था, इंडिया इंटरनाशनल कर्वेंशन सेंटर ये क्या है, इसको आप पढ़िएगा भी बज़ शॉट में बता रहता हूँ, दिल्ली में एक जगे है जिसका नाम है प्रगती मैदान, प्रगती मैदान में बहुत बड़े-बड़े एक्सपो लगते हैं, एक्सपो को हम समझें तो एक्जिबीशन्स, मतलब इसको अगर हम हिंदी में बोलें तो मेले बोलो, नुमाईश बोलो, मतलब लोग यह आप बन नियां के लिए auto expo होते थे, jewellery जो अलग ब्रेंट्स बहारत की और बहारकं की आती थी, ज academy ise Linda ियैं बहुत बड़ी-बड़ी प्रदर्शनिया प्रदर्शनी भोल सकते हैं, बहुत बड़ी-प्रदर्शनिया लगती थी, तो वह आब खतम हो गया, उससे multiple time ब उरी एक्सपो करती थी लेदर एक्सपो होता था अलब बहुत बड़ी-बड़ी प्रदर्शनी बोल सकते हैं बहुत बड़ी बड़ी-प्रदर्शनी लगती थी है न Tak तो वो आप खतम हो गया उससे multiple time बढ़ा इंडिया international convention center बन रहा है यह कहा है बिल्कुल दौरका expressway के पास में अब यह एशिया का सबसे बढ़ा है इसको आप समझो एशिया मतलब आप समझ रहे हैं तो एरपोर्ट साथ में दूसरा इंडिया international convention center बन जा है बहुत खुशी होगी आपको जानकर कि G20 जो समित है जो लों को नहीं पता थोड़ा नेट पे सोच मारें बट मैं बेसिक में आपको बता रहता हूं पूरे विश्व की अस्त विवस्ता चल रह dependent है वो अपनी policy सारे मिलके बनाते हैं कैसे पूरा वोर्ड चल रहना है कौन किस से trade करेगा कौन किस को कैसे country को help करेगा तो उसकी एक समित होती G20 समित खुशी होगी आपको जानकर जो next है यहां होनी है तो यह जो बन रहा है अभी यह दो फेज में deliver होगा एक अभी आपका जो है 2023 में पहली फेज रिलेवर हो जाएगी तो जी टो इंटी समित यहां पर होगी है ना तो द्वारका एक्सप्रेश्वे के बिल्कुल पास में है यह दूसरा रीजन है बहुत-बहुत बढ़ा रीजन है तीसरा पॉइंट गॉल्फ कोस यह आप मालके चलो अल्मूस्ट सबसे बड़ा गॉल्फ कोस वह यहां पर फ्रेश बंद आयर नया दौर करके अंदर यह दौर का एक्सप्रेश्वे के पास में है ठीक है तो गॉल्फ कोस इसको ऐसे समझेव मैंने क्या स्टाटिन में एक्स्प्रेंग किया थ एक तो एरपोर्ट के पास में था दूसरा इसके पास बहुत बढ़िया गॉल्फ कोस है ठीक है तो द्वार का इस पर से पास यह बंद रहा है यह इंडिया इंट्राशनल कर्वेंशन सेंटर बंद रहा है यानि इस एक मैं आपको बहुत बढ़िया बात बताता हूं जहां पर सब कुछ बंद चुका है वहां पर अगर आप पैसा डालोगे पैसा बढ़ेगा धीरी धीरे बढ़ेगा लेकिन जहां भी कुछ भी नहीं बनाया या बहुत कम चीज़ें अभी बन रही है या दिक रही काली या जैपे कम है अभी डेवलकमेंट वहां पर पैसा भी आपका प्रराइस कम होगा प्रापरटी का और जैसे जैसे वो चीज कीज बनेगी प्राइस दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-धे भागता रहा है अब इसको ऐसा सब्जो है यह डेवलनफ हो चुका है, यह डेवलॉब हो चुका है, यह जो डेवल्प्न अब हो रहा है का इस तो प्राइस अभी कम हैं और मज़े की बार पैसाबी की देड है, बहुत प्लांनों है, बहुत प्लांन्न्नiva प्रजेक्ट है किस गुंटर का प्रजेक्ट है और कोमेर्शिल है रा रेजडेंशल में नॉर्मली 50-50 रहता है रेजडेंशल में 20 80 में 10 90 को एक खुरो की प्रपर्टी है तो अगर सपोज हम एक शोक खारीद रहे तो 50 लाग अभी दें 50 लागा possession possession का मतलब जब आपका वो नो प्रापटी हाथ में आए जब आप उसको यूज कर सकें उसको प्रदेशन बोगते हैं और रेजिदेंशल के अंदर जो प्लान्स चलते हैं या तो तो कंस्ट्रक्शन लिंक प्लान यानि दीर दीर आप पेमेंट करते जाए और प्रॉपर्टी बन रही है तूसरा मैंने जैसे बताया 1090 के 10 अभी कर दो 90 पर कर दो तू तीसरा 20-80 अभी कर दो 80 बाद में कर दो 40 60 40 अभी कर दो 60 बाद में कर दो तो एक्जांपल के 20 80 क क्या मतल अब यह मैंने जैसे बताया आपको इसको मैंने किस से लिंक किया था प्रगर्ती मैदान बाला जो एक्सपो लगता था अब आते हैं हैं हेवी वेट डिप्लोमाटिक एंक्लिफ एक्शली हेवी वेट के आप उनी सारे ही पॉइंट्स मैं कहता हूं यह सारे में से एक पॉइ दिल्ली में चानक्यापुरी में Ambassies हैं मतलब जिनको नहीं पता मैं बता रहता हूं अलग-अलग Countries के Ambassies भारत के अंदर हैं जो work करती है ठीक है work क्या करती है trading relations किस तरह से policies बननी है किस तरह से documentation होनी है किस तरह से government के साथ changes होनी है तो कोई एक operation के यह जगे चाहिए ना उ जोन है उसके आसपास आप जाके प्राइजिस देखोगे आस्मान चुरे हैं बहुत खुश होगी होगी जानकर डिप्लोमाटिक एंक्लेव यानि एक एमबैसी एरिया जो है यहां पर बन रहा है पचास से ऊपर एमबैसी नां देकर अप्लैन होगा है वो कितने एकज़ैक्ट आएंगी वो तो बक्त बताएगा बट यह बन रहा है कि समझ आ रहा है कि बोल रहा है तो दिप्लोमाटिक एंकले वे इक एरिया मन रहा है यानि एक ऐसी जोन अबसी में कौई कोई लोग ऑएंगे बैसे में डिप्लोमाट्स आएंगे कंट्रीज के डिप्लोमेट्स मनलब टॉप ओफिशिल्स तो वहां की जोन कैसी होगी सोचो इसको आप एक्षली क्या है देखो प्रॉपटी के लिए आपको सोचना पड़ेगा कैसा हो सकता है तब आपको वह घहराई मनलब आपको खुशी होगी कि मैंने सपोस एक्जांपल म मिस्टर गुपता को मिस्टर अगरवाल को मैंने मामा को मैंने अपने चाचा को मैंने अपने फ्रेंट को मैंने अपने कुली को ठीक है मैंने अपने परोसी को मैंने प्रॉपटी सेल करी है इस जोन के अंदर जहां पर यह सब डेवलेप्मेंट आ रही है क्या होगा प्राइ प्रिंदो साग में जो क्रॉपटी की मुवमेंट हुई है सब जानते हैं एक एक करोड के फ्लैट साज एक करोड बीस लाग के हो गए है पेमेंट केबल बीस लाग गई थी उनकी एक क्रोड दस लाग के फ्लैट, एक क्रोड पचास लाग के फ्लैट, मतलब 20-30 लाग का प्रॉफित है, कोई बेच नहीं रहा, क्योंकि सब जानते हैं प्रॉफित, 50 लाग, 60 लाग, 80 लाग जाएगा, एक कोड़ जाएगा, किसी का उरगन 5 साल से भी बढ़ा है, 10 साल जाएग कोई, सोचो कहां जाएगा, क्योंकि आप सब लोग देखे, कुछ लोग इसमें नए हो सकते हैं, बट मैं आपको कोशिश कर रहा हूं समझाने के लिए, कि आप किसी को भी बेचो गए ना, आपको कलको ना, मतलब एक बड़ी रिस्पेक्ट की नजल से देखेगा, मतलब, आधे हैं हमारा इतना बजट है, और आप हमेना एशर है, प्रॉपर्टी खरीग में हाग है, आप गॉल्फो षूट पे खरीग वादा हो, हमारा पांच उट को बजट है, अब ये प्रॉपर्टी यहाँ आप बोलफो पराब नहीं हैं बट पराने डेवल्प्मेंट हु. य यहां पर हो यहां पर क्या डिफरेंस हो बता हुआ देखो जो नई डेवलप्मेंट होगी उसमें गॉवर्मेंट ने कुछ ऐसी पॉलसी लेकर आएगी जिसमें कि आपकी पानी की ब्लॉकेज ना हो जैसे रोल पानी में डूप जाती है उसकी प्लैनिंग हो भी इंफरस्रेक् इंटर्शनलों मॉडल पर बन रहा है हो मैं एक्स्प्रेंगे उसके बारे आगे कि क्या सब्सक्राइब ने मैं बताया भारत वंदना पार्क हुज एक पार्द बन रहा है मतलब यह एक अलग लेवल पे मतलब यह अगर इसकी बात की जाए तो शायद ऐसा भारत में आरों न यह पूरी डेवलोप्मेंट हो रही है मनलब एक तरीके साथ इसको ऐसे मान के चलो एक ऐसी डेवलोप्मेंट हो रही है जिसके आसपास हग कोई रहना चाहेगा तो अबिसली प्राइज बढ़ेंगे फिर आपका डिरी ट्रांसपोर्टेशन हब यहां पे बन रहा है यह क्या ह तो कहने का ताथ पर क्या है मैं इसको माप कर देता हूं द्वार का एक स्टेसटे के पास सबसे पहला पॉइंट इंद्रा गांदी इंटरनाशनल एयरपोर्ट दूसरा आयाइसीसी का इंडिया इंट्रनाशनल कॉन्वेंशन सेंटर तीसरा गॉल्फ कोस चौथा डिप्लोम पार सब्लस आए और च्छटा डिढ्री ट्रांसपोर्टिशन भाव यह बंग रहे हैं जैसे मैंने पीछ में बताया कि अगर ऐंगर अगर एए उस्टा मॉल्पड़ी चीज अगर केवल कंवेंशनल इंटर होता यह सब ना होते हैं बहुत बड़ी चीज है इसके लिए गॉ मैं इनको उतनी बेटरी नंहीं होगा इंपोर्टेंट है थोड़ा सा प्राइस का वेरेशन गाता है इसको समझो द्वार का एक्सपेस्पे काना मैं आपको एक जो मैं मन में मैं जब मैं असका क्या माइन मैं मैं कभी मतल बोलता नहीं हूं इसका असली नाम है गोल्ड माइन गोल्ड माइन गोल्ड माइन क्या होती है सोनी की ख़दान इसको आप ऐसे समझो और बताओं देखो ऐसा है बाराथ साब के एक्सपीरिंस है बार की अपने बारे में तो आप किसी और वीडियो में आप से शेर कर दूँगा साथ आठ पढ़ाईयां कल लिए टॉप के इंस्ट्यूट से पढ़ाई कर लिया अलगला करियर में काम कर लिया यह मैं चल तो अपने एक्सपीरिंस से बता रहा हूं करने को किसी भी जगें पर काम कर सकते हैं यहां क्यों कर रह है इसमेट उनके पात भी सुना होगा है सोना ही सोना हवा नहीं है एक्षोल में है जो गवर्मेंट की पॉलिशी पहते हैं उसके तहर सारा कुछ काम हो रहा है आपको दिल्ली आएंगे आपको सारा बताएंगे ठीक है यह जो है उसको विजट करें सब जगों पा भी यह पूर्ट तो अलडी एक्जिस्टिंग है लेकिन बाके सब पर काम हो रहा है काम हो रहा है हो रहा है हो राइट आभी चल ले हैं दुआर का एक स्पेस्वे जो है इसका दूसरा नाम है एंपिया जैसे यह जो थी मैंने आपको क्या बताता है गौर्पोस एक्सेंशन इसको एंपिया ने लिए अध्यूर्स का भी यह सदन पैरिफर रोड थी तो यह क्या होगा और की ऑन फुल्फं के वहना ओन işte कि परेफरल रोड़ इस नमने पैरिफर्ल बोले पैरिफॉरे बोले कुछ पी बोल लो ठीक है तो हमने अभी एक्सप्रेंग किया हम दौर का एक्सप्रस्टर का काम आई थिंगे मैब बॉट इजी होगा जो लोगों ने दौर के बारे में सॉरी गुर्गाओं के बारे में इनको नहीं पता हूं पूरा आइडिया लगिया गुर्गाओं का पूरा बले आप यहां पर नहीं हो आपके विडियो देख रहे हो गुर्गाओं का आपको पूरा आइडिया है और दौर के एक्सप्रस्टर क्यों करने हैं वृद अपर गु भाओं करो स्में में आए को इते बास करते हैं जो यहां बहुत हो किया लिप्रेजब्भां यहां अभी प्रजेंस बन रहे एक लीए यह ऑंगा ऐख एक्सान इंटाओं आभ चुह परिछिवकarat और यहं पन रहा हां यह गुर्डाम यहां पे गुर्डाम ठीक है तो यहां बन लिख रहे हैं दोवारका एक्सप्रेस्वे कि इतना ही आप समझे हैं यह पांच पैकेज में पहला दोवारका एक्सप्रेस्वे कितने पैकेज में बन रहा है पांच पैकेज़ पैकेज पैकेज वन यह आपका जो हाईवे है हाईवे हाईवे का जो एनेच फॉर्टी एट है जो शिव मूर्ती है शिव मूर्ती से जो अंडर पास है सेक्टर ट्वेंटी वन का द्वारका सेक्टर ट्वेंटी वन द्वारका जो अंडर पास है वहां तक आपका पैकेज मतलब यहां से शिरूता हाईवे से शिव मूर्ती से और पहला पैकेज आता है ठीक है दूसरा पैकेज यह दिल्ली में ही है पैकेज टू यह यहां से स्टार्ट होता है यहां से स्टार्ट होता है कहां तक जाता है बॉर्डर कौन सा बॉर्डर दिल्बी गुड़्ाउं एप याइनी इस बौर्ड़ तक जो है वो आपका पैकेज नंबर टू है फिर जो यह दोनों जो पैकेज में यह दोनों यहां तक यह दोनों जो पैकेज है यह कहा है डैली के अबर यह डैली में है ठीक है ठीक है फिर आता है पैकेज पैकेज थ्री कहां से शुरू होगा बॉर्डर से शुरू होगा और यह कहां तक जाएगा सेक्टर 37D उसका जो फ्लाइवर है यह मैंने मार्क किया हुआ है 37D कहीं यहां पर आएगा यह यहां तक यानि शिम मूर्थी से चला यहां यह पैकेज 2 यह पैकेज 1 यह 2 फिर यहां से सेक्टर 37D रखा हुआ है यह 3 और पैकेज 4 यह यहां से स्टार्ट होगा सेक्टर 37D पर फ्लाइवर यहां से शिरूओगा और यहां से शिरूओगा यहां से शिरूओगा